हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग और कैसी चल रही है आप लोगों की हिंदी की तैयारी। स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में 24 फरवरी 2025 को class 12 हिंदी के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 24 फरवरी को पेपर देने वाले हैं, तो हम उन सभी स्टूडेंट के लिए लेकर आए हैं हिंदी का एक वायरल पेपर जो है 2025 बोर्ड परीक्षा के लिए। तो जितने भी स्टूडेंट इस बार पेपर देने वाले हैं हिंदी का, और उनका भी टारगेट है भैया हिंदी में 95% का, हिंदी में 95% फोड़ने का, तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये जो वीडियो है आपके मॉडल पेपर पर बेस्ड है। इसमें बताए गए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके इस बार 24 फरवरी 2025 की बोर्ड एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा। तो हिंदी का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वायरल पेपर है स्टूडेंट। ये पेपर आप लोग सॉल्व कर लेते हैं तो आपका जो 100 में से 95 का टारगेट है ये ज़रूर अचीव होगा स्टूडेंट। मोस्ट इंपॉर्टेंट पेपर है और काफ़ी वर्षों से पूछे जा रहे हैं, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए जा रहे हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, 2025 पेपर है class 12 हिंदी का। पेपर कोड आप लोग देख लीजिए 670 YG पेपर कोड है। पूर्णांक आप लोगों का class 12 हिंदी का 100 नंबर का होता है, ठीक है। उसके बाद में समय आपको वही दिया जाएगा जो हर एक सब्जेक्ट में दिया जाता है, 3 घंटा 15 मिनट, ठीक है। उसके बाद में निर्देश में है कि 15 मिनट परीक्षार्थियों को जो ये पेपर है, ये भैया जो पेपर है आपको ये पेपर को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। तो 15 मिनट आप लोग पेपर को बोर्ड एग्जाम में पढ़ लीजिएगा। और देखिए हिंदी में, इस हिंदी में दो खंड है, दो खंडों के सभी प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है, यानी एक हिंदी व्याकरण और एक हिंदी गद्य के, ठीक है। ये दो टॉपिक आपके आ जाते हैं इसमें, यानी खंड का और खंड खा में, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद में देखिए स्टूडेंट, हम सबसे पहले खंड का के सारे प्रश्नों को तैयार करेंगे जो हमें इसमें 50 नंबर दिलाकर जाएगा। फिलहाल चलते हैं और इस पेपर को पूरा सॉल्व करके बताते हैं। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला जो क्वेश्चन दिया हुआ है स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक नंबर का, राजा भोज का सपना के लेखक कौन है स्टूडेंट। आप लोगों को बताना है जो राजा भोज के सपना के लेखक हैं। ऑप्शंस आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें से आपका राज, राइट आंसर हो जाएगा शिव प्रसाद सितारे हिंद, इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। यानी पहले नंबर का का क्वेश्चन का पहला ऑप्शन शिव प्रसाद सितारे हिंद बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर खा नंबर, देखिए खा नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि बालकृष्ण भट्ट द्वारा संपादित पत्रिका किसकी है। तो जो बालकृष्ण भट्ट द्वारा जो संपादित पत्रिका है स्टूडेंट, वो हिंदी प्रदीप है। देखिए स्टूडेंट, पांच आपके गद्य क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, जो गद्य यानी लेखक से रिलेटेड होते हैं, समझ में आ गया। और पांच आपके पद्य क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आपका सेकंड में आएगा, यानी प्रश्नोत्तर नंबर टू में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन गा नंबर कि जयशंकर प्रसाद की कृति कौन सी है। तो जयशंकर प्रसाद की जो कृति है, जो कृति है स्टूडेंट, तो इनमें से ध्रुव स्वामिनी हो जाएगा, यानी गा नंबर का थर्ड वाला option Dhruv Swamini correct answer है। हमने ज़्यादा से ज़्यादा अपने चैनल पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी तैयार कराया है, तो आप लोग जाकर वो वीडियोज भी देखिए, ठीक है, और अपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को जो 10 नंबर का आता है उसको तैयार कर लीजिए। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन घा नंबर में कि भारतीय अर्थनीति का अवमूल्यन पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है, इसके बारे में बताना है। तो ऑप्शंस आप देख सकते हैं, चार विकल्प दिए हुए हैं, चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, और ऐसे ही पेपर में 100% आएगा, मैं गारंटी लेता हूँ स्टूडेंट। 24 फरवरी 2025 के बोर्ड एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो भारतीय अर्थनीति का अवमूल्यन पुस्तक के जो लेखक है वो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, ठीक है, आपके पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी राइट आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है अड़ा नंबर, यहाँ पर देखिए संसद से सड़क तक, संसद से सड़क तक रचना किसकी है, ठीक है, मुक्तिबोध की है, धूमिल की है, या सच्चिदानंद आज्ञेय की है, या नागार्जुन की है, ठीक है। तो संसद से सड़क तक जो धूमिल, इसके राइट आंसर हो जाएंगे, यानी अड़ा नंबर का आपका सेकंड वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पर आ गया है प्रश्नोत्तर नंबर टू। इसमें क्या है, पद्य के पांच क्वेश्चन डियर स्टूडेंट पूछे जाते हैं, ठीक है, पांच क्वेश्चन जो कि कवि की श्रेणी में पूछे जाते हैं। तो ऐसे ही आप लोगों का क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पर देखिए, देखिए सेकंड क्वेश्चन का का नंबर क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य के इतिहास में, यहाँ पर देखिए कल या काल को स्वर्ण, यहाँ पर देखिए काल है, ठीक है, काल को स्वर्ण युग कहा जाता है, किस काल को कहा जाता है स्टूडेंट, ये आप लोग बताइएगा। स्वर्ण युग की बात हो रही तो यहाँ पर भक्ति काल को लगा दीजिएगा, ठीक है। दूसरे नंबर का का आपका सेकंड ऑप्शन भक्ति काल बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। यहाँ पर देखिए खा नंबर क्वेश्चन, अनामदास का पोथा के रचनाकार कौन है? आप सभी को पता होगा अनामदास के पोथा काफ़ी बार मैंने आप सभी को बताया है। इनमें से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी इनके राइट आंसर हो जाएंगे। अशोक का फूल इनकी रचना है। उसके बाद में इनका कौन सा और रचना हो जाएगा, अशोक की फूल हो गया, ठीक है। और अनामदास का पोथा, कबीर वाणी के डिक्टेटर भी यही है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, तो ये सब याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में देखिए कामायनी की विधा कौन सी है। देखिए कामायनी किसकी रचना है स्टूडेंट, तो ये भी पूछा जाएगा, तो कामायनी जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। और कामायनी एक महाकाव्य है, जैसे साकेत एक महाकाव्य है, ठीक है, वैसे ही कामायनी एक महाकाव्य है। उर्वशी जो है शायद रामधारी सिंह दिनकर का एक महाकाव्य है, तो आप लोग करेक्ट आंसर बताइएगा क्या उर्वशी वाला मैं सही हूँ, ठीक है। लेकिन कामायनी जो विधा है वो महाकाव्य पर आधारित है। साकेत का पूछा जाए तो साकेत एक महाकाव्य है और साकेत के रचनाकार मैथिली शरण गुप्त जी है, ठीक है। उसके बाद में देखिए मैथिली शरण गुप्त की रचना है स्टूडेंट, ये क्वेश्चन जो है आपका थोड़ा गलत आ गया है, ठीक है। इसमें जो मैथिली शरण गुप्त की रचना होनी चाहिए वो एक आई थी ऑप्शंस में पदछिड़ा, मैं आपको लिख कर दिखा देता हूँ, ठीक है, पदछिड़ा हो जाएगा।
ये देखिए ये राइट आंसर हो जाएगा, पद छिड़ा जो है पद छिड़ी हो जाएगा इसका राइट आंसर, मैथिली शरण गुप्त की रचना है, ठीक है। बाकी के जो चार ऑप्शन है गलत है, मैंने आपको राइट आंसर सीधा डायरेक्ट बता दिया है, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद में देखिए अड़ा नंबर क्वेश्चन, देखिए अड़ा नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, दिनकर जी ने किस स्वर्ण निर्मित छंद का प्रयोग रसवंती नामक रचना में किया है, ठीक है। तो दिनकर जी यानी रामधारी सिंह दिनकर जी की बात हो रही, तो इनमें से जो सेकंड वाला प्रीति हो जाएगा ये राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो पांच जो हमारे पद्य से क्वेश्चन थे मैंने भी वो उसको भी बता दिया है, यहाँ पर आप लोग बाकायदा देख सकते हैं। तो टोटल 10 आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी बहुविकल्पीय क्वेश्चन हिंदी में पूछे जाते हैं, मैंने आप सभी को बता दिया है। अब यहाँ पर हमारा देखिए तीसरा क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है। देखिए तीसरा क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित यानी गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मैंने आप लोगों को गद्यांश काफ़ी बार हल करना सिखा दिया है, फिलहाल एक बार फिर से मैं सिखा देता हूं कि कैसे आप लोगों को पूरा गद्यांश को हल करना है। और ये जो 10 नंबर होता है स्टूडेंट, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फ्री के होते हैं, ठीक है। 10 में से तो आप 9 नंबर तो अपना फिक्स ही रखिए, क्योंकि 10 में से 9 नंबर आपका फिक्स है, कोई नहीं काट सकता, वो बहुत ही ईजी है, इसको हर एक कमजोर स्टूडेंट कर सकता है बहुत ही आसानी से। कैसे करेगा चलिए बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए पाँच गुणे दस दो, पाँच गुणे दो लिखा है, यानी पाँच दूनी दस, यानी हर एक क्वेश्चन जो होता है 2 नंबर का होता है। और यहाँ पर 5 क्वेश्चन दिए हुए स्क्रीन पर देख सकते हैं, 5 क्वेश्चन हैं, ठीक है। अब ये जो गद्यांश होता है डियर स्टूडेंट, ये दो गद्यांश आपके पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। दोनों में से किसी एक को करना है जिसके लिए आपको एग्जामिनर 10 नंबर देगा। अब देखिए 10 नंबर इतनी आसानी से नहीं देगा, हर एक क्वेश्चन का आपको आंसर देना पड़ेगा, तब जाकर आपको 2 नंबर दिया जाएगा। और टोटल 5 क्वेश्चन है तो पाँच गुणे दो बराबर कितने हो गए, 10 नंबर आपका यहाँ पर फिक्स हो जाता है। अब 10 नंबर कैसे प्राप्त करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। हमें क्या करना है, यहाँ पर बाकायदा दिया हुआ है कि निम्नलिखित गद्यांश के आधारित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। हमें क्या करना है, केवल प्रश्नों का उत्तर देना, फालतू चीजें नहीं करना है, ठीक है। तो अब देखिए कौन सा प्रश्न, जैसे यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, देख सकते हैं कि उपयुक्त गद्यांश के पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ये जो गद्यांश दिया हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं, भूमि का निर्माण देवों ने किया है वो अनंत काल से है, उसके भौतिक रूप सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना आवश्यक कर्तव्य है। अब आप लोगों ने पढ़ा, आपको चैप्टर का नाम नहीं पता है, फिर भी आप कैसे करेंगे चलिए बता देता हूं। देखिए चैप्टर का नाम पता नहीं है तो इसमें देखिए एक की पॉइंट होता है, की पॉइंट यानी क्लू मिल जाता है ना, जिससे क्या होता है कि हमें आइडिया लग जाता है कि इस चैप्टर से। देखिए यहाँ पर पृथ्वी की बात हो रही है, राष्ट्रीयता की बात हो रही है, देवो भूमि की बात हो रही है। तो भैया ये जो आपका फर्स्ट चैप्टर है राष्ट्र का स्वरूप, आप लोगों ने चैप्टर का नाम पढ़ा होगा राष्ट्र का स्वरूप, जिसके लेखक कौन है, वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं। इस चैप्टर से आपका लिया गया है गद्यांश, ठीक है। अब आपका यहाँ पर दो नंबर कंफर्म हो गया। दो नंबर कैसे कंफर्म हो गए कहेंगे सर, देखिए आपने चैप्टर का नाम बता दिया और आपने लेखक का नाम बता दिया जो वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं, तो हमें क्या करना था, हमें क्या है संदर्भ लिखना था। अब संदर्भ कैसे लिखेंगे डियर स्टूडेंट, संदर्भ के लिए आपको करना क्या है, आपको हमारी वीडियोज देखनी पड़ेंगी, ठीक है। कॉपी में कैसे हमने लिख बताया गद्यांश को सॉल्व करना बहुत ही ईजी तरीके से, तो उसमें मैंने संदर्भ भी लिखकर बताया है कि कैसे आप लोगों को पेपर में संदर्भ लिखना है। संदर्भ एक अहम भूमिका होती है गद्यांश में, उससे ये आइडिया लग जाता है कि किस चैप्टर से लिया गया है आपका गद्यांश, ठीक है, ये क्लियर हो गया। उसके बाद में देखिए दूसरा क्वेश्चन, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अब आप जान लीजिए कि आप कमजोर हैं, बिगनर है स्टूडेंट, आपको नहीं पता है गद्यांश को कैसे हल करना है, तो रेखांकित अंश की व्याख्या पूछी गई है। तो ये जो रेखा खींची हुई है ना कि भूमि का निर्माण देवों ने किया है, वो अनंत काल से है, ठीक है। यहाँ से लेकर हमें यहाँ तक इसकी व्याख्या बतानी यानी इसका अर्थ बताना है जो वासुदेव शरण अग्रवाल जी ने इसका अर्थ बताया है, ठीक है। तो हमें डिटेल में इनका अर्थ बता देना है स्टूडेंट। अब इसका अर्थ आपको नहीं पता है तब आप क्या करेंगे, जो रेखांकित अंश की व्याख्या पूछी गई है इसके आगे भैया यही उठाकर पेस्ट कर देंगे, यानी भूमि का निर्माण देवों ने किया है ये अनंत काल से, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लिख देंगे तब भी आपका एक नंबर फिक्स है, क्योंकि आपने लिखा है, ठीक है। नहीं लिखे होते तो एक भी नंबर नहीं मिलता, लेकिन आपने मेहनत किया तो एग्जामिनर आपका एक नंबर जरूर देगा, ठीक है। समझ में आ गया स्टूडेंट। तो रेखांकित अंश की व्याख्या भी हो गई। बाकी के जो तीन क्वेश्चन होते हैं इसी गद्यांश से रिलेटेड होते हैं। कैसे आपको इसका आंसर मिल रहा है, देखिए इसका आंसर आपको इसी में मिलेगा। जैसे यहाँ पर देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, भूमि के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है, ठीक है। भूमि के जो प्रति हमारा कर्तव्य है ये क्या है, यहाँ पर देखिए स्टूडेंट इसके बारे में बताया गया है। देखिए भूमि के प्रति हमारा जो कर्तव्य है ये देखिए, भूमि का निर्माण देवों ने किया है वो अनंत काल से, उसके भौतिक रूप सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना हमारा, या देखिए हमारा आवश्यक कर्तव्य है स्टूडेंट। तो यहाँ से लेकर आपका यहाँ तक ये जो गद्यांश है स्टूडेंट, इसी में आपको आंसर मिल जाएगा। देखिए मैंने आंसर भी ढूंढना आपको बता दिया है। जो पूछा गया था कि भूमि के प्रति हमारा कर्तव्य क्या है, तो भूमि का निर्माण देवों ने किया है। फिर यहाँ से देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो आवश्यक कर्तव्य है ये आपका दो नंबर दिला जाएगा, ठीक है। दो नंबर यहाँ पर आपका फिक्स हो जाएगा, इसका आंसर यही है, ठीक है। बाकी का आपका जो चार, चार नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, देखिए कि हमारी राष्ट्रीयता कब बलवती होती है, तो इसके बारे में बताना है। तो ये देखिए स्टूडेंट, हमारी जो राष्ट्रीयता है ये कब बलवती होती है इसके बारे में बताना है। तो देखिए इसका आंसर, भूमि के पार्थिव स्वरूप के प्रति हम जितने अधिक जागरूक होंगे उतनी ही हमारी राष्ट्रीयता बलवती हो सकेगी। तो यहाँ से लेकर भैया आपका सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी जो चार नंबर क्वेश्चन था, यहाँ से लेकर आपको यहाँ तक लिख देना है, ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं बाकायदा। और देखिए पृथ्वी के बारे में क्या जानना चाहिए, ठीक है, तो पृथ्वी के बारे में हमें क्या जानना चाहिए इसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। तो ये देखिए, ये यहाँ पर देखिए, इसलिए पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की आद्योपांत जानकारी प्राप्त करना, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को पहचानना आवश्यक धर्म है। तो यहाँ से लेकर भैया यहाँ तक पेस्ट कर दीजिए, बाकी का आपका चार जो पांचों क्वेश्चन था वो मैंने बता दिया, ठीक है। और पांचों क्वेश्चन का आंसर भी दिखा दिया है बिना पढ़े। आपको नहीं आइडिया है कि किस चैप्टर से लिया गया है या रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करें, बाकी का सारा आपको क्वेश्चन का आंसर इसी गद्यांश में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक है स्टूडेंट, ऐसे हर एक स्टूडेंट फॉलो करते हैं और इसका आंसर आपको इसी गद्यांश में देखने को मिल जाता है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अब सेकंड वाला भी आप ऐसे कर सकते हैं, अथवा वाला। मान लीजिए कि ऊपर वाला आपको नहीं अच्छा लग रहा है, आंसर नहीं पता है, तो आप मत कीजिएगा, ठीक है। उसका चैप्टर का नाम नहीं पता है तो मत कीजिए। सेम ऐसे भी इस ट्रिक में लगाइएगा। जैसे यहाँ पर देखिए, जो कुछ भी हम इस संसार में देखते हैं वो ऊर्जा का ही क्या है, स्वरूप है। अब आप लोगों ने जो चैप्टर का नाम है हम और हमारा आदर्श, क्या नाम है, हम और हमारा आदर्श। आप लोगों ने चैप्टर का नाम पढ़ा होगा, इसके लेखक के बारे में भी आप जानते होंगे, जो कि है कौन, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। अब यहाँ पर भी टोटल स्टूडेंट पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं पांच क्वेश्चन है और हर एक क्वेश्चन का आंसर देने पर आपको दो नंबर एग्जामिनर देगा। सेम प्रोसेस है, कोई भी इशू नहीं है, सेम प्रोसेस है, दोनों में से किसी एक को करना है। और दो क्वेश्चन जो होते हैं वो कंपलसरी होते हैं स्टूडेंट, आपको देखने को मिल जाएंगे हिंदी में, उपयुक्त पद्यांश और चैप्टर का नाम और आपको रेखांकित अंश की व्याख्या। ये दो क्वेश्चन आपको गद्यांश में भी देखने को मिलेंगे और जो आपका पद्यांश है इसमें भी आपको देखने को मिल जाएगा। और दो दस दस नंबर का दोनों होता है गद्यांश पद्यांश आपके पेपर में, ठीक है। बाकी का जो तीन क्वेश्चन है गद्यांश में, इसका आंसर आपको इसी में मिल जाएगा, ठीक है। आप लोग आराम से ढूंढ लीजिए स्टूडेंट और इसको सॉल्व करके आप लोग हमें बताइए कि सर मैंने जो सेकंड वाला था अथवा वाला वो मैंने बहुत ही आसानी से सॉल्व कर दिया है, ठीक है। नीचे हमें कमेंट में बताइए, बहुत ईजी तरीका बताया है और अब भी नहीं सॉल्व करते थे, सॉल्व कर पाते हैं स्टूडेंट, तो बहुत बुरी बात है आप सभी के लिए, क्योंकि अब तैयारी के का टाइम कम बचा है और अच्छे से तैयारी करना, हिंदी एक ऐसा, ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप अच्छा नंबर ला सकते हैं, ठीक है। तो अच्छे नंबर के लिए आपको तैयारी भी करनी पड़ेगी। हिंदी को हल्के में मत लीजिएगा, अपने आप में एक ठोस सब्जू सबूत सब्जेक्ट है, मजबूत सब्जेक्ट है, ठीक है। समझ में आ गया। तो ये हमारा जो गद्यांश था वो मैंने आपको बता दिया है। अब चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन है चार नंबर कि निम्नलिखित पद्यांशों पर आधारित प्रश्नों का उत्तर लिखिए, ठीक है। पद्यांश इसमें भी दिए हुए हैं और सेम प्रोसेस इसमें स्टूडेंट, दो पद्यांश आपके पेपर में पूछे जाते हैं, दो पद्यांश में से किसी एक पद्यांश को करना है और यहाँ पर भी आपको दस नंबर दिया जाएगा। दस नंबर वही सेम प्रोसेस है जैसा मैंने बताया, पांच क्वेश्चन इसमें भी होते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। ये पांच क्वेश्चन है और दो क्वेश्चन कंपलसरी था, मैंने बताया था कि रेखांकित अंश की व्याख्या और चैप्टर का नाम और उसके कवि का नाम या लेखक का नाम, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है यही कि भैया उपयुक्त पद्यांश के शीर्षक और कवि का नाम लिखिए, ठीक है। तो आप लोगों ने यहाँ पर देखिए सबसे पहले लिखा क्या हुआ है, ये जो पद्यांश है कि मुझे फूल मत मारो मैं अबला बाला, वियोगनी कुछ तो दया विचारो, होकर मधु के मीत मदन पट तुम कट गरल लगारो, ठीक है, मुझे विकल विकलता तुम्हें विफलता, ठहरो श्रम परिहारो, ठीक है। अब आप लोगों ने इसको पढ़ा, अब आप लोगों ने चैप्टर को पढ़ा होगा जो कि गीत है। अब भैया गीत किसका है, एक होता है जो है किसका, इनका मैथिली शरण गुप्त जी का केकई का अनुताप, केकई का अनुताप आप लोगों ने देखा होगा, उन्हीं का मैथिली शरण गुप्त जी का सेकंड वाला जो पार्ट है वो है गीत, ठीक है। और ये गीत से ही लिया गया है, मैथिली शरण गुप्त जी इसके कवि हैं और गीत चैप्टर से लिया गया आपका ये पद्यांश है कि मुझे फूल मत मारो मैं अबला नारी भी योगनी हूँ, ठीक है। यहाँ पर भी भैया आपको दो नंबर दे दिया जाएगा। बाकी का रेखांकित अंश की व्याख्या कर लीजिए यहाँ पर, ठीक है। और बाकी का जो तीन क्वेश्चन इसका आंसर आप लोग दे दीजिए, आपका टोटल दस नंबर का जो है पद्यांश क्लियर है, ठीक है। अब सेम प्रोसेस इसमें भी है, दूसरा वाला भी आप कर सकते हैं, जैसे ये लिखा हुआ है कि हंसता है नंद खल के बहता कहता कुल कुल कल कल कलतल, ठीक है। देखना नाचता हृदय बहने का महा बिकेल बेक, बहने का महा बिकल बेकल, ठीक है। तो ये जो लिया गया है भैया आप लोगों को पता होगा, मैंने काफ़ी बार बताया है, बादल राग, ठीक है। अब भैया बादल राग किसका है बताइएगा नीचे कमेंट में, क्या इसके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी इसके जो है कवि हैं, कमेंट में जरूर बताइएगा। जी हाँ स्टूडेंट, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला बादल राग जो है इनका एक, ठीक है, शीर्षक है, चैप्टर का नाम है। तो दोनों में से किसी एक को करना है और इसके भी पांच क्वेश्चंस दिए हुए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो पांचों क्वेश्चंस में से जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप लोग कर लीजिए बाबू और अपना जो है दस नंबर बटोर लीजिए, ठीक है। दस नंबर आपको कैसे मिलेगा और पद्यांश और गद्यांश को हल करने का सबसे मैंने बेहतरीन तरीका बताया, कॉपी में कैसे लिखना है, तो वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, नहीं तो आप लोग सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग हिंदी का जो मेरा प्लेलिस्ट है उसमें भी जाकर आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और दस दो यानी बीस नंबर तो आपको गद्यांश पद्यांश में उसमें मैंने बहुत ही इजी तरीके से बताया है कि आपको मिल जाएगा, ठीक है। एक एक नंबर छोड़िए मत, चाहे एक नंबर हो उसको भी लीजिए, क्योंकि एक एक नंबर आपके पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। और आपको 24 फरवरी 2025 को एग्जाम है तो उसमें आपको तैयारी बहुत ही अच्छे से करनी पड़ेगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट पाँच नंबर क्वेश्चन पूछे गए हैं, ऐसे ही पूछे जाएंगे पेपर में। देखिए पाँच नंबर का का नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी साहित्यिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, ठीक है। निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का आपको जीवन परिचय देना है, ठीक है। अधिकतम शब्द सीमा क्या है, अस्सी शब्दों में आपको जीवन परिचय को लिखना है और पाँच नंबर दिया जाएगा एग्जामिनर की तरफ से, ठीक है। तीन नंबर दिया जाएगा जीवन परिचय के लिए और जो दो नंबर दिया जाएगा डियर स्टूडेंट ये किस लिए दिया जाएगा, आपके जो साहित्यिक विशेषताएं हैं इनके लिए, ठीक है। अब देखिए 24 फरवरी 2025 को आपका एग्जाम है, तो कौन कौन सा आपका जीवन परिचय आएगा लेखक में मैं गारंटी लेता हूं यदि आप तैयार करके जाते हैं तो इससे बाहर आपको नहीं देखने को मिलेगा। ये वायरल पेपर है और लीक पेपर है, इसको आप लोग शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, कम से कम दो लोगों के पास ज़रूर शेयर कीजिए जो 24 फरवरी को पेपर देने वाले हैं और आपके दोस्त हैं, ठीक है। और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए स्टूडेंट, हम इसी तरीके से आपके लिए वायरल पेपर लेकर आते रहेंगे और आपकी तैयारी बेहतरीन कराते रहेंगे हर एक सब्जेक्ट की, ठीक है। तो देखिए लेखक में आपके डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल जी 24 फरवरी को ये कंफर्म है।
सेकंड पर है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, ये भी कंफर्म है। और थर्ड पर है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी, ठीक है। तीनों में से तैयार कर लेते हैं। मान लीजिए कि भैया दो नहीं आता तो एक तो आएगा, वही आपका पाँच नंबर दिलाकर चला जाएगा, क्योंकि इसमें आपको देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि किसी एक लेखक का जीवन परिचय देना है, ठीक है। तो क्लियर हो गया। तो तीनों में से मैं गारंटी लेता हूँ कि तैयार कर लोगे तो एक ना एक तो जरूर फंसेगा, नहीं तो तीनों भी आ सकता है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पर खा नंबर में कि निम्नलिखित में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी कृतियों पर प्रकाश डालिए, ठीक है। उनकी क्या करना है, कृतियों पर प्रकाश डालना है। अधिकतम शब्द सीमा कितने हैं, अस्सी शब्दों है, ठीक है। ये कवि का जीवन परिचय है। अब देखिए इस बार 24 फरवरी को आपके जयशंकर प्रसाद जी आने वाले हैं, कंफर्म है। सेकंड पर महादेवी वर्मा जी, ये भी कंफर्म है। और थर्ड पर सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आज्ञे, ये भी भैया कंफर्म है, लिख लीजिए, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ। नहीं आएगा फिर आप लोग कमेंट में जाकर बोल देना, ठीक है, कुछ भी लिख देना, लेकिन ये तैयार कर लेना। वायरल पेपर है, मैं बता रहा हूँ बार बार, इसमें बताए गए जितने भी क्वेश्चन हैं अभी से तैयार कर लोगे तो आपका नाइन्टी फाइव परसेंट का जो टारगेट है हिंदी में आप जरूर लेकर आओगा, हर एक स्टूडेंट लेकर आएंगे नाइन्टी फाइव परसेंट, ठीक है। सेम प्रोसेस है, पाँच नंबर इसमें भी आपको दिया जाएगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पर छः नंबर में देखिए छः नंबर में है कि कहानी कला के आधार पर बहादुर कहानी का सारांश लिखिए, ठीक है। आपको सारांश यानी इसका पूरा व्याख्या कर देना है, सारांश इसमें भी अस्सी शब्दों में आपको लिखना है और ये पाँच नंबर का होता है, ठीक है। और ये हर साल आने वाला एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट कहानी, ठीक है। तो तैयार कर लीजिए। अब इतने में ही कहानी खत्म नहीं होता है, यहाँ पर देखिए अथवा करके लिखा हुआ है कि लाठी कहानी के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए, ठीक है। तो दोनों में से किसी एक को करना है, चाहे आप भैया बहादुर का कर लीजिए या आप लाठी का कर लीजिए, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन देखिए कि स्वपठित खंडकाव्य के आधार पर किसी एक खंडकाव्य के प्रश्न का उत्तर लिखिए, ठीक है। अस्सी शब्दों में ये भी देना है, पाँच नंबर का होता है। और ये देखिए यूपी के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग खंडकाव्य चलता है। जैसे मेरे यहाँ पर मैं बात करूँ डियर स्टूडेंट तो त्यागपति खंडकाव्य चलता है, हमारी डिस्ट्रिक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। आपके डिस्ट्रिक्ट में जो खंडकाव्य चलता है मैंने सभी पर वीडियो बना दिया है, वो चाहे आपका श्रवण कुमार हो या रश्मिरथी हो या सत्य की जीत हो या मुक्ति यज्ञ हो, ठीक है, सभी पर मैंने वीडियो बनाया अपने चैनल पर जाकर आप लोग देख लीजिएगा। और मैंने भी आप सभी को बताया था, काफ़ी बार मैंने बताया था कि कैसे आप लोगों को ढूंढना है। यदि आपको नहीं पता कि आपके डिस्ट्रिक्ट में कौन सा खंडकाव्य चलता है तो उसके लिए सबसे ईजी तरीका है बुक और क्वेश्चन बैंक, ठीक है। जाएंगे आप लोग खंडकाव्य के जो सेक्शन होगा पाठ में, वहाँ पर आपको हर एक चैप्टर पर नीचे दिया होगा कि इस भैया जिले के, जैसे बस्ती जिले का या मान लीजिए प्रयागराज का, ठीक है, या मेरठ का या आपका बनारस का या कोई भी, ठीक है, सभी का भी आप लोग जाकर वहां पर देख सकते हैं और आपके डिस्ट्रिक्ट का खंडकाव्य मिल जाएगा। ये भी हर साल आने वाला एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है भैया, तैयार कर लीजिए। अस्सी शब्दों में होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तैयार कर लोगे तो आपके पेपर में आएगा। अब देखिए यहाँ पर आ गया है खंड खा स्टूडेंट। खंड खा में देखिए हिंदी व्याकरण के सारे क्वेश्चंस यहाँ पर स्टार्ट हो गए हैं। पचास नंबर भैया हमें खंड खा यानी हिंदी व्याकरण से लेना है।
कैसे लोगे चलिए देख लेते हैं, ठीक है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कॉपी में जितने स्टूडेंट लिख रहे हैं बहुत बहुत बधाइयाँ, वो अच्छे से तैयारी कर रहे हैं और 100% स्टडी पर ध्यान देकर पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और तैयार कर लीजिए, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए 8 नंबर क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित गद-, संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का सासंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए, ठीक है। किसी एक का आपको सासंदर्भ हिंदी में अनुवाद करना है, जिसके लिए आपको 7 नंबर एग्जामिनर देगा, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए 7 नंबर का ये संस्कृत का गद्यांश होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये संस्कृत का गद्यांश दिया हुआ है और ये एक दे, ये दिया हुआ है, अथवा करके दो पूछे जाते हैं डियर स्टूडेंट, जिनमें से करना आपको एक ही है। यहाँ पर बाकायदा लिखा हुआ है ऊपर आप देख सकते हैं, ठीक है, कि किसी एक का सासंदर्भ हिंदी में अनुवाद करना है। अब यहाँ पर देखेंगे स्टूडेंट तो आप लोग सोचेंगे कि ये 7 नंबर किस लिए दिए हैं। देखिए यहाँ पर आपका दो क्वेश्चन पूछा जाता है, एक आपको संदर्भ लिखना है कि भैया किस चैप्टर से लिया गया है ये, और सेकंड आपको इसका हिंदी में अनुवाद करना है। जिस तरह से इंग्लिश में ट्रांसलेशन आता है, हिंदी टू आपको इंग्लिश करना पड़ता है, ठीक है, सेम इसी प्रकार से ये आपका आया हुआ है। कौन सा स्टूडेंट, ये संस्कृत का है और इसको हमें हिंदी में कन्वर्ट करना है, यानी इसका ट्रांसलेशन करके हिंदी में बताना है अर्थ इसका, ठीक है। तो ये आप लोगों को तैयार कर लेना है। अब ये देखिए स्टूडेंट, मैं बात करूं कि किस किस चैप्टर के इंपॉर्टेंट है जो कि आपके इस बार पेपर में पूछे जाएंगे संस्कृत का गद्यांश। तो ये जो चैप्टर का नाम है भैया महर्षि दयानंद, ठीक है, क्या नाम है, महर्षि दयानंद। आप लोगों ने चैप्टर को पढ़ा होगा महर्षि दयानंद, मैंने काफ़ी बार बताया है, ठीक है। इनके भैया इस बार कंफर्म है 5 आपको संस्कृत के गद्यांश को तैयार कर लेना है और आप लोगों को संस्कृत का गद्यांश कैसे अनुवाद करना, कैसे संदर्भ लिखना, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है, तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। फिलहाल मैं चैप्टर का नाम बता दे रहा हूँ और ऐसे ही पेपर में क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, तो घबराना नहीं है, आपको पूरा सॉल्व करके जाना है। अथवा करके दिया हुआ ये वाला, तो दोनों में से किसी एक को करना है, जो आप लोगों को अच्छा लगे कर लीजिएगा। फिलहाल आपको चैप्टर का नाम नहीं पता है तो इसमें मैं की पॉइंट बताता हूँ, जिस तरह से मैंने हिंदी गद्य में बताया था सेम उसी प्रकार से यहाँ पर भी आप लोग देखिएगा, ठीक है। तो ये देख सकते हैं, ये आपका महर्षि दयानंद का, सेम इसी प्रकार से ये महामना मालवीय चैप्टर से लिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं मदन मोहन मालवीय जन्म प्रयागे प्रतिष्ठित परिवार भवत, ठीक है। अब इस तरह से आप लोग देख लिए, ठीक है। तो आपको देखिए मदन मोहन मालवीय और एक आपका महामना मालवीय जो चैप्टर है इससे तैयार कर लेना है 5 गद्यांश को, और 5 गद्यांश आपको तैयार कर लेना है महर्षि दयानंद से, ठीक है। तो ये आपका कंफर्म हो जाएगा 7 नंबर। 2 नंबर दिया जाएगा आपको संस्कृत के गद्यांश के लिए और 5 नंबर हिंदी के अनुवाद करने के लिए। सेम इसमें भी सही है 7 नंबर है, जो कि श्लोक कह लीजिए या आप पद्यांश भी कह सकते हैं संस्कृत का, ठीक है। यहाँ पर देखिए खा नंबर क्वेश्चन में कि निम्नलिखित संस्कृत श्लोक में से किसी एक का ससंदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। इसमें भी भैया आपको हिंदी में अनुवाद करना है, श्लोक है, ठीक है। दो श्लोक दिए हुए यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए एक ये है आपका और एक ये है, तो दोनों में से किसी एक का आपको संदर्भ लिखना है कि भैया किस चैप्टर से लिया गया है। जैसा कि इसके चैप्टर का नाम भैया कौन सा हो जाएगा, सुभाषित रत्नान, क्योंकि भैया हर साल आपको एक ना एक सुभाषित रत्नान जो श्लोक है class 12 हिंदी में चैप्टर है, इससे आपको एक ना एक आपको पेपर में श्लोक देखने को मिल जाएगा, तो इसके सभी श्लोकों को आपको पढ़ लेना है सुभाषित रत्नावली के, ठीक है। दूसरा है भैया दूत वाक्यम, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं कि अनुभूत महादुख संपूर्ण समया साचा, ठीक है, इसके बारे में भैया दूत वाक्यम चैप्टर से लिया गया है। तो दोनों में से किसी एक को पेपर में करना है, लेकिन फिलहाल आप सभी क्वेश्चंस को तैयार कर लीजिए, एक भी क्वेश्चंस को छोड़िए मत, ठीक है, क्योंकि सात नंबर आपको ईजी नहीं होगा, सात नंबर पाने के लिए बहुत ही मकसद और बहुत ही मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सात नंबर आपको मिलेगा। श्लोक और संस्कृत का जो गद्यांश है कैसे सॉल्व करना है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग जाकर देख सकते हैं वो वीडियो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नौ नंबर क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से, यहाँ पर देखिए निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर लिखिए या उत्तर दीजिए, ठीक है। चार नंबर है। अब भैया चार नंबर कैसे मिलेगा, देखिए तीन क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन में से आपको दो का संस्कृत में उत्तर देना। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको एक दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ पर लिखा है ना, देखिए मदन मोहन मालवीय जन्म कुत्र अभवत। अब यहाँ पर देखिए मदन मोहन मालवीय तो आपका सेम हो जाएगा, ठीक है, मदन मोहन मालवीय जन्म, ये जो कुत्र है इसको आप हटाकर यहाँ पर लिख देंगे प्रयाग नगरी, ठीक है भैया, प्रयाग नगरी में यानी प्रयाग राज में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। मदन मोहन मालवीय का एक संस्था भी है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, आप लोगों को उन्नीस सौ सोलह में इन्होंने इसकी स्थापना की थी, ठीक है, समझ में आ गया। फिर कुत्र को हटाकर अभवत लिख देंगे यहाँ पर, जैसे मदन मोहन मालवीय जन्म प्रयाग नगरे अभवत, ठीक है। अब आपका भैया दो नंबर कंफर्म हो गया। सेम इसी प्रकार से इसको भी कर लीजिएगा। तो टोटल आपको दो ही क्वेश्चन करना है और चैप्टर आपको क्वेश्चन बैंक तो आपने लिया ही होगा, तो आपको तैयार कर लेना ये सभी क्वेश्चंस को, ठीक है। पेपर में आएगा, चार नंबर दिलाकर जाएगा। अब देखिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन यहाँ पर दस नंबर क्वेश्चन, दस नंबर का का नंबर क्वेश्चन है कि करुण रस अथवा हास्य रस के स्थायी भाव के साथ उसकी परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, ठीक है। आपको करुण रस अथवा हास्य रस के स्थायी भाव के साथ उसकी परिभाषा उदाहरण सहित देना है। अब यहाँ पर देखिए अथवा लगा है बाबू, देखिए अथवा लगा है तो आप चाहे करुण रस का कर लीजिए या आप हास्य रस का कर लीजिए, दोनों में से किसी एक को करना है और आपको कितने नंबर दिलाकर जाएगा भैया, ये आपको दो नंबर दिलाकर जाएगा। तो दोनों में से किसी एक को तैयार कर लीजिए। उसके बाद में देखिए खा नंबर में कि रूपक अलंकार अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार का लक्षण उदाहरण सहित लिखिए। एक नंबर परिभाषा का और एक नंबर उसके उदाहरण का, दो नंबर दिया जाता है। और जो रस छंद अलंकार होता है ये हर साल आने वाला एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टॉपिक है, तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो रूपक अलंकार चेक कर लीजिए अथवा या उत्प्रेक्षा का, दोनों में से किसी एक को करना है। गा नंबर में है चौपाई अथवा रोला छंद का लक्षण एवं उदाहरण दीजिए, ठीक है। चौपाई अथवा रोला छंद के बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो दोनों में से इसमें भी किसी एक को करना है, तो चाहे आप चौपाई का परिभाषा दे दीजिए या उसका उदाहरण लिख लीजिए या आप रोला का, ठीक है। तो हालांकि स्टूडेंट मैंने रस छंद अलंकार पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है जो कि तीनों टॉपिक एक ही वीडियो में कवर किया है, आप लोग जाकर देख लीजिए। और कौन सा इंपॉर्टेंट आपके टॉपिक पेपर में पूछे जाते हैं रस छंद अलंकार के, वो भी मैंने बताए हुए हैं, तो चैनल पर आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में भी आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर ग्यारह नंबर क्वेश्चन, देखिए स्क्रीन पर दिया हुआ 11 नंबर कि निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, ठीक है। 9 नंबर दिया जाएगा आपको निबंध के लिए, ठीक है। और यहाँ पर 4 निबंध दिए हुए हैं, किसी एक विषय पर यानी किसी एक टॉपिक पर आपको निबंध लिखना है। कौन कौन से टॉपिक है देखिए, सबसे पहला है राष्ट्रीय एकता आज की अनिवार्य आवश्यकता, सेकंड है आपका पर्यावरण प्रदूषण की समस्या और समाधान, तीसरा आपका विज्ञान वरदान है या अभिशाप, और चौथा है आपका वन संरक्षण का महत्व। डिटेल में इन सभी टॉपिक पर 250 शब्दों में आप लोगों को निबंध लिखना है, सभी का वीडियो चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है स्टूडेंट, तैयार जरूर कर लीजिए, अच्छे नंबर ले आने हैं तो। उसके बाद में देखिए यहाँ पर 12 नंबर का का नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि तच्चोर का संधि विच्छेद है। देखिए 12 नंबर का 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 पहला क्वेश्चन है कि तच्चोर का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तो इनमें से गा वाला हो जाएगा, तत् प्लस चोर हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद में देखिए सेकंड क्वेश्चन कि पोधन अका की संधि विच्छेद क्या हो जाएगी, तो इनमें से खा वाला हो जाएगा, पावक हो जाएगा इसका सही संधि विच्छेद, पोधन अका की सही जो है संधि विच्छेद पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर 3 नंबर कि राम से चलते में संधि जो होगा कौन सा संधि होगा, तो ये आपका विसर्ग संधि होगा, यानी आपका तीसरे नंबर का गा विकल्प राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट। और ऐसे ही आप लोगों को जो मैंने संधि विच्छेद के बारे में बताया है, 5 टॉपिक आपके इसी रिलेटेड पूछा जाता है, चैनल पर मिल जाएगा, जो कि रस छंद, जो आपका रस छंद नहीं, आपका संधि विच्छेद, समास, विभक्ति, प्रत्यय और पत्र लेखन पर ये 5 टॉपिक मैंने एक ही वीडियो में कवर किया है। जो जो इंपॉर्टेंट है आपके क्वेश्चंस में संधि आता है, प्रत्यय आता है, ये दो दो नंबर, एक एक नंबर, तीन तीन नंबर का होता है, तो इसको भी तैयार करना उतना ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, जिस तरह से दाल में नमक का इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो इसको भी तैयार कर लीजिए। अब यहाँ पर देखिए खा नंबर क्वेश्चन, देखिए खा नंबर का पहला नंबर क्वेश्चन है कि नीलश्व में समास है, तो नीलश्व में जो कौन सा समास है स्टूडेंट, तो वो आपका हो जाएगा कर्मधारण समास, यानी खा नंबर का पहले का खा राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेकंड वाला, या देखिए यथोचितम में समास है, तो यथोचितम में जो समास हो जाएगा वो आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा, ठीक है। कौन सा समास? अव्ययीभाव समास। देखिए आपके पेपर में समास के रिलेटेड में बात करूं तो आपका कर्मधारण और अव्ययीभाव एक अहम रोल होता है, और ज़्यादातर यही कर्मधारण और अव्ययीभाव ही होते हैं जब आपके बहुविकल्पीय के रूप में पूछा जाएगा। एक और होता है समास विग्रह करना, यानी हमें समास के साथ में विग्रह करके उसका नाम भी लिखना कि किस समास से लिया गया, चाहे वो अव्ययीभाव हो, द्वंद्व हो, बहुव्रीहि हो, ठीक है, या तत्पुरुष हो, कोई भी समास हो सकता है। तो वो वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है स्टूडेंट, और आपको क्वेश्चन बैंक में भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए 13 नंबर का का नंबर क्वेश्चन, इसमें दिया हुआ है कि भूत शब्द में प्रत्यय है, तो 13 का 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 पहला क्वेश्चन है कि भूत शब्द में जो प्रत्यय है वो कौन सा हो जाएगा, तो उसमें से आपका भैया कत हो जाएगा, का वाला राइट आंसर हो जाएगा।
अगला है सेकंड वाला क्वेश्चन कि पठनीय में प्रत्यय कौन सा हो जाएगा, तो आपका अनियर हो जाएगा, जो कि खा विकल्प राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका संधि तीन नंबर का पूछा जाता है, एक एक नंबर का तीन क्वेश्चन, तीन नंबर हो जाता है। समास आपका दो नंबर का ऑब्जेक्टिव की तरह, और प्रत्यय भी दो क्वेश्चन होता है एक एक नंबर का। तो इसको तैयार कर लेना है आपको, और ऐसे ही पेपर में आपको देखने को मिल जाएगा स्टूडेंट। मैं बार बार कह रहा हूँ और अभी भी कह रहा हूँ, चैनल से जुड़ जाइए, अभी नहीं जुड़े हैं। मैं पूर्ण रूप से हर एक सब्जेक्ट की तैयारी कराऊंगा, और आपके कोई भी बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड डाउट है तो आप लोग नीचे इंस्टाग्राम की आईडी दी हुई है, वहाँ पर आपका हमें फॉलो कर लीजिए, मैसेज कीजिए, मैं आपके डाउट को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए खा नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि रेखांकित पदों में से किसी एक पद में विभक्ति तथा संबंधित नियम का उल्लेख कीजिए, ठीक है। दो नंबर यहाँ पर दिया जाएगा, तीन दिए हुए हैं, ठीक है। हमें क्या करना है, विभक्ति को बताना है। जैसे यहाँ पर देखिए, यह बालिका, ठीक है, खज्जा अस्त, यानी ये बालिका पैर से लंगड़ी है, ठीक है। ये बालिका क्या है, पैर से लंगड़ी है, पहला क्वेश्चन। इसके जो विभक्ति है वो कौन सा, तृतीय विभक्ति है, ठीक है। कौन सा विभक्ति है, तृतीय। समझ में आ गया। इसका जो सूत्र हो जाएगा येड़ा विकारे, ठीक है, क्या हो जाएगा, येड़ा विकारे आपका ये सूत्र हो जाएगा। आप लोगों ने देखा होगा, एक होता है अभिता परता समय निक्सा प्रतियोगी, जो कि द्वितीय विभक्ति होती है, ये आपका सेकंड वाला है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये बालिका पादेन खज, यानी ये बालिका पेड़ से लग रही है भैया, तो इसको बारे में भी हमने वीडियो बनाया हुआ, देख लीजिएगा। ये सभी क्वेश्चंस आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसी एक पत्र का प्रारूप के साथ उदाहरण दीजिए, यानी किसी एक टॉपिक पर पत्र लिखना है। आठ नंबर का भैया आपके हिंदी साहित्यिक में पत्र पूछा जाता है। अब यहाँ पर देखिए, किसी विद्यालय के प्रबंधक के नाम हिंदी प्रवक्ता पद हेतु अपनी नियुक्ति के लिए आवेदन पत्र लिखिए, अथवा करके है कि तेजस्वी अपना मित्र है और उसने नेशनल स्तर पर ऊंची कूद में स्वर्ण पदक प्राप्त कर देश का नाम रोशन किया है, उसे बधाई देते हुए एक पत्र लिखिए। या आप दोनों में से किसी एक को करना है भैया, आपको पत्र कैसे लिखना वीडियो चैनल पर मिल जाएगा, यही तो डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा, ठीक है। तो ये फिलहाल आप देख सकते हैं स्टूडेंट, ये मैंने पूरा पेपर सॉल्व करके बता दिया है। बहुत ही ईजी होता है हमारे लिए, लेकिन आपके लिए कठिन होगा। इसलिए कठिन होगा क्योंकि आप लोग पढ़ाई नहीं करते। जो रियलिटी है वो मैं बता रहा हूँ, जो पढ़ाई करते हैं उनके लिए हलवा है, जो कि भैया हलवा खा लेंगे, कंप्लीट हो जाएगा। हिंदी इतना भी मुश्किल नहीं जितना आप लोग समझते हैं, बस हिंदी व्याकरण में थोड़ा आपको प्रॉब्लम होगा और वो भी मैं क्लियर करा दूंगा आने वाले टाइम में। आपका देखा जाए तो डेढ़ महीने बचे हैं पेपर को, और डेढ़ महीने में एक अच्छा स्कोर बनाया जा सकता है हर एक सब्जेक्ट के लिए, ठीक है स्टूडेंट। तो तैयार कर लीजिए, और ये पेपर चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी मैं ये पेपर को आप लोगों को भेज दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल स्टूडेंट इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, अच्छे से तैयारी कीजिए और स्वस्थ रहिए।